Hey guys, welcome to our YouTube channel my health. Guys, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Lymph Node Tuberculosis के बारे में, यानी कि टीबी की गांठ, लक्षण, बचाव, उपचार, जांचें, डाइट यानी कि कौन सी चीजें खाना चाहिए और किन चीजों से हमें परहेज करना चाहिए, डॉक्टर इसमें कौन-कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं treatment के लिए, दूसरा इसका ड्यूरेशन कितना होता है। तो चलिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि टीबी की गांठ क्या होती है। गाइज, टीबी की गांठ को मेडिकल भाषा में Lymph Node Tuberculosis कहा जाता है। ये एक तरह का एक्स्ट्रा पल्मोनरी tuberculosis होता है। गाइज, एक्स्ट्रा पल्मोनरी tuberculosis की तरह ही ये भी एक बैक्टीरिया के कारण ही फैलता है, जिस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम tuberculosis. Tuberculosis दो स्टेज में होता है, primary and secondary stage tuberculosis. Tuberculosis के पहले स्टेज में ये हमारे लंग्स यानी फेफड़ों को प्रभावित करता है, जिसे हम पल्मोनरी tuberculosis कहते हैं। सेकेंडरी स्टेज में ये हमारे लंग्स से लिम्फ नोड ट्यूब के माध्यम से निकलकर धीरे-धीरे शरीर के अन्य अंग जैसे ब्रेन, आंख, स्किन, हड्डी, पेट, आंत एवं खून में फैल जाता है, जिसे हम एक्स्ट्रा पल्मोनरी tuberculosis कहते हैं। जब ये हमारे शरीर के अन्य अंग में फैल जाता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में टीबी की गांठें बनने लग जाती हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं symptoms यानी कि लक्षण के बारे में। गाइस, वैसे तो टीबी की गांठ के मरीज में बहुत ही कम यानी कि ना के बराबर लक्षण देखने को मिलते हैं। मुख्यतः जो आपको नॉर्मल टीबी यानी कि जो फेफड़े की टीबी के मरीज में लक्षण देखने को मिलते हैं, वही सेम आपको टीबी की गांठ के मरीज में लक्षण देखने को मिल सकते हैं। जैसे दो सप्ताह से अधिक लगातार खांसी का आना, खांसी के साथ बलगम और खून का आना, भूख ना लगना और आपका लगातार वजन का कम होना, हल्का बुखार रहना, रात में पसीना आना इत्यादि आपको ये लक्षण देखने को मिल सकते हैं। हालांकि जरूरी नहीं है कि टीबी की गांठ के मरीज में ये सारे लक्षण आपको दिखें। हाँ, लेकिन एक चीज कॉमन हो सकती है कि यदि आपके शरीर में आपको गांठ यानी कि लिम्फ नोड दिखाई पड़ती है तो लापरवाही ना करें, तुरंत डॉक्टर में डॉक्टर से संपर्क करें, हॉस्पिटल में जाके। साथ ही साथ डॉक्टर्स आपको कुछ जांच वगैरह करने के लिए बताएंगे, वो जांच जरूर कराएं। देखिए क्या होता है, अक्सर लोगों का यानी कि मरीज का मानना होता है कि जब तक आपको दो सप्ताह तक लगातार खांसी नहीं आती है या आपका वजन कम नहीं होता है, खांसी के साथ बलगम नहीं आती है, खून नहीं आता है, तो मरीज मानता है कि उसको टीबी की समस्या नहीं है। लेकिन गांठ की टीबी में जरूरी नहीं है कि ये सारे लक्षण देखने को मिलते हैं। इसी वजह से क्या होता है कि मरीज की बीमारी की जो स्टेज है वो धीरे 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 बढ़ती रहती है और बाद में डॉक्टर्स को उसका treatment करने में बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं और एंड में निष्कर्ष निकलता है कि मरीज को बचा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। तो सही समय पर सही जानकारी होना बहुत जरूरी है। अब हम बात कर लेते हैं Lymph Node Tuberculosis डायग्नोसिस के बारे में यानी कि जांच के बारे में। गाइज, जरूरी नहीं है कि जो मरीज के शरीर पर गांठ है वो टीबी की ही गांठ हो, नॉर्मल गांठ भी हो सकती है। फेफड़ों की टीबी की तरह लिम्फ नोड टीबी की जांच करना उतना आसान नहीं होता। गाइज, डॉक्टर के लिए बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस उत्पन्न हो जाते हैं। ये क्लियर करने के लिए मरीज की अंदर जो गांठ है वो टीबी की गांठ है या नहीं है। तो गाइज, इसके लिए डॉक्टर कुछ जो है जांचें आपको करवा सकते हैं। वो जांचें हैं TB gold, x ray, ultrasound, CT scan, TST, blood test और सबसे महत्वपूर्ण है बायोप्सी। बायोप्सी जो है उसके द्वारा पता किया जा सकता है कि मरीज के अंदर जो गांठ है वो टीबी की गांठ है या नॉर्मल गांठ है। गाइज, डायग्नोसिस के बाद यदि मरीज लिम्फ नोड tuberculosis से रोगग्रसित पाया जाता है तो डॉक्टर के द्वारा इसमें treatment किया जाता है। treatment में डॉक्टर के द्वारा एंटी tuberculosis ड्रग्स दी जाती हैं जो नॉर्मल अन्य tuberculosis में दी जाती हैं। इसका ड्यूरेशन कम से कम six month, nine month, twelve month, दो साल और यदि आप लापरवाही करते हैं तो पूरी जिंदगी भर और उसके बाद सीधे आप कवर में treatment करवा सकते हैं। tuberculosis ड्रग्स का इस्तेमाल केवल केवल डॉक्टर की सलाह और उनकी निगरानी में ही करें। यदि आप इन मेडिसिन का उपयोग अपनी मर्जी से करते हैं तो इससे आपकी समस्या बढ़ सकती है, गंभीर हो सकती है, साथ ही साथ मरीज की मृत्यु भी हो सकती है, क्योंकि एंटी tuberculosis ड्रग्स बहुत ही पावरफुल होती है। इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, जैसे स्किन का काला पड़ना, हल्का सा कम दिखना, बालों का सफ़ेद होना, स्किन का डल होना, उल्टी आना, जी घबराना, चक्कर आना और साथ ही साथ आपको अंदर से वीकनेस भी महसूस हो सकती है और पेशाब का लाल होना। चलिए गाइज, अब हम बात कर लेते हैं लिम्फ नोड tuberculosis के बचाव एवं सावधानियों के बारे में। गाइज, वैसे तो लिम्फ नोड tuberculosis एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने के चांस बहुत ही कम होते हैं, लेकिन फिर भी हमें कुछ सावधानी और बचाव करना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमें मास्क और सैनिटाइजर का प्रयोग करना चाहिए, हमें अपनी दवाइयों को यानी कि जो एंटी tuberculosis ड्रग्स हैं उनको समय समय पर लेना चाहिए। दवाई में परिवर्तन आप अपनी मर्जी से ना करें, कोई भी दवाई अपनी मर्जी से ना ही छोड़ें और ना ही लें। सारे काम डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें, समय समय पर अपने डॉक्टर से मिलते रहें। साथ ही साथ आप जिस कमरे में रह रहे हैं उस कमरे की साफ सफाई बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ आपको सुनिश्चित करना चाहिए कि आप जिस कमरे में रह रहे हैं वो रोशनीदार और हवादार है या नहीं है। मरीज को भी अपने शरीर की और कपड़ों की साफ सफाई रखनी चाहिए। साथ ही साथ मरीज को पब्लिक प्लेस पर नहीं थूकना चाहिए, हाई प्रोटीन भोजन लेना चाहिए।
मरीज को
मरीज को बाहर का तला भुना खाना खाने से बचना चाहिए या फिर मरीज डॉक्टर के द्वारा बताई गई डाइट चार्ट को भी फॉलो कर सकता है। टीबी के किसी भी प्रकार के लक्षण दिखने पर लापरवाही ना करें, तुरंत डॉक्टर से मिलें और जांच कराएं। बहुत सारे लोगों का एक कॉमन क्वेश्चन रहता है जो है, क्या हम लिम्फ नोड tuberculosis में सेक्स कर सकते हैं यानी कि शारीरिक संबंध बना सकते हैं? तो बिल्कुल आप लिम्फ नोड tuberculosis में शारीरिक संबंध बना सकते हैं।
कंडोम का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। होप करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि आपका कोई सवाल है तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिए और साथ ही साथ यदि आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप प्लीज सब्सक्राइब कर सकते हैं, एकदम फ्री है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखें, मास्क और सैनिटाइजर का प्रयोग करें। जय हिंद, जय भारत।